दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज की इस वीडियो में आप सीख रहे होंगे reels को एडिट करने की, किस प्रकार से आप ट्रेंडिंग reels edit कर सकते हैं। अब देखिए इस वीडियो में मैं आपको किस प्रकार की रील एडिटिंग सिखाने वाला हूं, ये सबसे पहले आप देख लो। इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो होती हैं उसकी reels आपको एडिट करने आज की इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। तो आप एक एग्जाम्पल देख लो। इस एग्जाम्पल को देखने के लिए आप मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पर जा सकते हो और मेरे ही reels देख सकते हो। बाकी मैं उस reels का एक छोटा सा हिस्सा यहाँ पर प्ले करके आपको दिखा देता हूँ। तो कुछ इस प्रकार के reels आज की इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूं कि कैसे आप एडिट कर सकते हो। सबसे पहले आपको बेसिक कॉन्सेप्ट बता देता हूं कि कौन-कौन सी चीज़ों को आपको ध्यान रखना चाहिए जब भी आप ऐसी reels edit करो तब। सबसे पहले तो जिस भी आप चीज़ के बारे में बात करो, जिस भी डिटेल, जो भी डिटेल आप दो reels में, उसकी एक पीएनजी या फिर वेक्टर आर्ट आप शो कर रहे हो विथ शैडो इफेक्ट अपने reels में, और साउंड इफेक्ट तो मस्ट है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है आप subtitle लिख रहे होंगे अच्छे तरीके से, उसमें भी आपकी जो subtitle की जो टाइपोग्राफी होगी उसकी कलर, साइज और फॉन्ट की स्टाइल वो डिफरेंट होनी चाहिए। एक subtitle में कलर, साइज और फॉन्ट स्टाइल तीनों अलग-अलग रहनी चाहिए एक ही सेंटेंस में। कैसे करना है ये पूरी आज ही की इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ, तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। उसके बाद आपको प्रोग्रेस बार लगाना है, ये कैसे लगाना है ये मैंने इस वीडियो में बता रखी थी, तो इस वीडियो को आप जाइए और एक बार देखिए। Kinemaster में ये सारी चीज़ें करनी है तो ईजी है, आसान है, बस एक बार जाके आप ध्यान से सारी चीज़ों को अच्छे से समझिए। उसके बाद एक शैडो इफेक्ट लगाना है, ये कैसे लगेगा ये भी बताऊंगा आपको। उसके बाद आपको करना क्या है, साउंड इफेक्ट का प्रयोग करना है। साउंड इफेक्ट कहाँ मिलता है, साउंड इफेक्ट का क्या इंपॉर्टेंट यूजेज है, ये मैंने इस वीडियो में बता रखी है, तो प्लीज़ इन दोनों वीडियोस को देख लीजिए साउंड इफेक्ट के बारे में अच्छे से जानने के लिए। चलिए अब चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर। तो गाइज मैं अब आ चुका हूँ अपने मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पर। सबसे पहले चलते हैं और Kinemaster एप्लीकेशन को खोलते हैं, क्योंकि वहीं पर हमें सारी चीज़ें करनी है। तो Kinemaster हमारे साथ, हमारे सामने खुल रहा है Kinemaster एप्लीकेशन, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये एप्लीकेशन जैसे खुलेगा तो आपको क्रिएट न्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है और nine is to sixteen ratio पर सेलेक्ट करना है। जैसे आप nine is to sixteen ratio पर सेलेक्ट करते हैं उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपको उस वीडियो को सबसे पहले इंपोर्ट करना है जिस वीडियो को आपने शूट किया था, ठीक है। तो उसको मैं यहाँ से इंपोर्ट कर लेता हूँ। मेरे पास वीडियो जिसको कि मैंने शूट किया था अपने reels पर्पज़ के लिए। सबसे पहले हमें टेक्स्ट लगाना होता है। टेक्स्ट के लिए हम लोग Pixellab एप्लीकेशन है उसका इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले हमें शैडो इफेक्ट लगाना है, तो शैडो इफेक्ट लगाने से पहले हम क्या करेंगे, एक बार कलर एडजस्टमेंट पर जाएंगे और इसके ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट को हल्का सा इंक्रीज डिक्रीज करेंगे ताकि थोड़ा सा कलर हम लोग इसमें चीज़ों को करेक्ट कर सके, ठीक है। ओके, टिक मार्क पर क्लिक करते हैं, इस पर क्लिक करना है आपको और एक इफेक्ट आपको लगाना है जिसे हम कहते हैं विग्निटी। इस पर क्लिक करने के बाद आपको टिक मार्क पर क्लिक कर देना है। अब आपको शैडो इफेक्ट अगर नीचे से लग रहा है, इस साइड से अगर शैडो इफेक्ट आपको लग रहा है कि कम है, तो आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन पर, उस इमेज को आप डाउनलोड कर लेना, वो एक पीएनजी है और उसको इंपोर्ट करना है। लेयर पे जाके मीडिया पे क्लिक करना है और वो मैं दे दूंगा, उसको आपको सिंपली इंपोर्ट कर लेना है। तो इसको मैंने इंपोर्ट करके यहाँ पर नीचे में लगा दिया है, थोड़ा ये शैडो इफेक्ट दे रहा है। अब इसको पूरा फुल कर दूंगा मैं, ओके, अब यहाँ पर मैं एक टेक्स्ट यूज करूँगा, लाइक आप जानते होंगे इलॉन मस्क को। ये मेरा एक टेक्स्ट है, इसको यूज करना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले Pixellab एप्लीकेशन पर जाएंगे। जो भी एप्लीकेशन मैं यूज कर रहा हूँ सारे एप्लीकेशन का आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा। Pixellab एप्लीकेशन पर जाएंगे, एक टेक्स्ट लेंगे और टेक्स्ट पर लिखेंगे आप सभी लोग एलन मस्क को तो को तो को तो उसके बाद नेक्स्ट सेंटेंस होगा, जानते ही होंगे। तो फिलहाल हमारा सेंटेंस ये है, तो आप ओके करेंगे। ओके करने के बाद ये पूरा जो टेक्स्ट है इसको अच्छे से रिसाइज कर देंगे और ए पर क्लिक करेंगे। ए पर क्लिक करने के बाद हम क्या करेंगे, फ़ॉन्ट पर जाएंगे। फ़ॉन्ट जो यूज कर रहा हूँ मैं एक्स्ट्रा पॉपिंस एक्स्ट्रा बोल्ड ये यूज़ कर रहा हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं। सबसे पहले तो ये फ़ॉन्ट स्टाइल होता है, फ़ॉन्ट का नाम पॉपिंस है और फ़ॉन्ट का जो स्टाइल है वो है black, bold, extra bold, bold italic, black italic. तो ये स्टाइल हो गए। तो हमें करना क्या होता है, जो ये टोटल यहाँ पर आप सभी लोग एलॉन मस्क को, तो ये एक पूरा सेंटेंस का टेक्स्ट है। इसी में हमें क्या करना है, जो हाईलाइटेड टेक्स्ट रहेगा उसका जो स्टाइल है वो डिफरेंट रहेगा विथ कलर, कलर भी डिफरेंट रहेगी और उसकी स्टाइल भी डिफरेंट रहेगी जो हाईलाइटेड टेक्स्ट रहेगा। तो जैसे मेरा यहाँ पर जो हाईलाइटेड टेक्स्ट है वो इलॉन मस्क है, तो इसको मैं क्या करूँगा, इंक्रीज करूँगा इसके साइज़ को और कलर भी डिफरेंट रखूँगा। तो उसके लिए मैं करने क्या वाला हूँ, सबसे पहले तो पूरे टेक्स्ट को सेलेक्ट करके और इसका साइज़ रखूँगा बोल्ड। उसके बाद इलॉन मस्क को सिर्फ सेलेक्ट करूँगा और इसका साइज़ रखूँगा एक्स्ट्रा बोल्ड या फिर ब्लैक, ठीक है। अब आपको ओके पर क्लिक कर देना है। अब क्या करना है, मैंने आपको कहा कि आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है। जब आप टेक्स्ट करो तो हाईलाइटेड टेक्स्ट को कलर भी चेंज करना है आपको, उसका स्टाइल भी चेंज करना है। तो अब चलते हैं कलर पर। हमने स्टाइल चेंज कर दिया लेकिन कलर चेंज नहीं किया। तो कलर पर सबसे पहले सारे को येलो रखेंगे, टिक सारा पूरा जो टेक्स्ट होगा उसको येलो रखेंगे और जो हाईलाइटेड रहेगा उसको कुछ और कर देंगे। लाइक मेरा जो टेक्स्ट का बैकग्राउंड है वो रहने वाला है ब्लैक, तो ब्लैक के ऊपर येलो एंड वाइट, तो एलन मस्क का जो कलर है वो मैं वाइट कर दूंगा। अब क्या, तो कुछ इस तरीके से हमने इसे पूरे अच्छे से रीसाइज कर लिया है। अब क्या करेंगे, बैकग्राउंड का ये जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद ट्रांसपेरेंट कर देंगे, थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद export image, export image then save to gallery, PNG में ही आपको सेव करना है। उसके बाद Kinemaster पर फिर से फिर से आ जाएंगे और इसके बाद लेयर पर जाएंगे। उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों, मीडिया पर जाएंगे और जिसे हमने इंपोर्ट किया था Pixellab से, उसे जो हमने एक्सपोर्ट किया था Pixellab पे उसे यहाँ पर इंपोर्ट करेंगे।
तो ये हम लोग यहाँ पर ले आए हैं इसको। उसके बाद क्या करेंगे, आप इसमें अगर शैडो इफेक्ट डालना चाहते हो तो वो भी डाल सकते हो। शैडो इफेक्ट अगर आप डालना चाहते हो तो क्या करेंगे, यहीं पर आना है आपको Pixellab में, टेक्स्ट को सेलेक्ट करके रखना है, ए पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर एक शैडो का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और ये वाला इनेबल आप कर सकते हैं। उसके बाद कुछ इस तरीके से एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और ओपेसिटी आप यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं। ब्लर रेडियस, ये देखिए, हम्म, ब्लर रेडियस, ठीक है, कुछ इस तरीके से टिक मार्क पर क्लिक कर देना है, थ्री डॉट पर क्लिक करके again export image then save to gallery. फिर से आपको Kinemaster पर आ जाना है और इसे आप चेंज कर दीजिए, जो मैंने अभी शैडो इफेक्ट लगाया है उसको यहाँ पर इससे रिप्लेस कर देता हूँ। अगर आप शैडो इफेक्ट लगाना चाहते हैं तो कुछ इस, इसी प्रकार से शैडो इफेक्ट भी लगेगा सिंपल से, ठीक है। ओके, अब आप चाहते हैं कि बैकग्राउंड में मैं अगर कलर दूं यानी बैकग्राउंड दूं, आप सभी लोग एलोन मस्क को यानी टेक्स्ट का बैकग्राउंड दूं। अब एक और चीज़ आपको ध्यान रखना है, जब आप टेक्स्ट का बैकग्राउंड दें तो आपको टेक्स्ट में शेडो इफेक्ट नहीं लगाना है। अभी फिलहाल मैंने शेडो इफेक्ट लगाया तो टेक्स्ट का बैकग्राउंड नहीं दूंगा, लेकिन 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 अगर मैं टेक्स्ट का बैकग्राउंड देना चाहता हूं तो जो टेक्स्ट है वो मैं सिंपल से विदाउट शैडो वाला यूज करूंगा, ये वाला। अब क्या करूंगा, ले बैकग्राउंड देने के लिए लेयर पर क्लिक करूंगा, हैंड राइटिंग पर आपको क्लिक करना है, ये इसको आपको ये वाला सेलेक्ट करना है। कलर जो आप रखना चाहते हो मैं ब्लैक ही रखूंगा, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था। और फिर इससे इस प्रकार से आपको ड्रॉ करना है, ठीक है। मैंने ड्रॉ कर दिया। अब इसको क्या करना है, इस पर आपको क्लिक करना है जो बैकग्राउंड लेयर है, और यहाँ पर आपको लेफ्ट बॉटम में, सॉरी लेफ्ट टॉप में आपको मिलेगा थ्री डॉट, इस पर क्लिक करके सेंड टू बैक कर देना है। अब इसकी ओपेसिटी हमें थोड़ी डिक्रीज करनी है, मतलब कम करनी है, तो अल्फा ओपेसिटी पर जाएंगे और इसे कुछ इस प्रकार से कम कर देंगे, जितना भी आप रखना चाहते हैं उतना रख सकते हैं। तो ये हमारा कुछ इस प्रकार से हो गया है बहुत ही आसानी से। तो आप इस तरीके से subtitle ऐड कर सकते हैं। ये मैंने subtitle ऐड करना आपको बताया। अब आपको बताते हैं कि पी, PNG कैसे इंपोर्ट करना है। तो PNG import करने के लिए सबसे पहले तो आपको PNG download करना पड़ेगा। डाउनलोड करने के लिए क्रोम पर जाना पड़ेगा और कोई भी PNG download करना पड़ेगा और उसे आप रिमूव डॉट बी जी पे जाके बेसिकली उसका PNG create कर सकते हैं। फिलहाल मैं करूँगा क्या, मीडिया पर जाता हूँ और कोई PNG अगर मैं डाउनलोड कर रखा हूँ तो वो फिलहाल आपको इंपोर्ट करके दिखाता हूँ मैं। तो यहाँ पर मैं एक PNG download कर रखा था, ये जैकमा वाला, ठीक है। तो इस, इसको आपको सबसे पहले इंपोर्ट कर लेना है, फिर इन एनिमेशन पर जाना है और एक अच्छा सा आपको इन एनिमेशन लगा देना है। लाइक मैं ये वाला इन एनिमेशन लगा दे रहा हूँ, ये वाला, ठीक है, ये जैसे ही इंपोर्ट होगा तो अच्छे तरीके से इन एनिमेशन होगा कुछ इस तरीके से। और जैसे ही ये इन एनिमेशन होगा वैसे ही हमें साउंड इफेक्ट लगाना है। तो साउंड इफेक्ट के लिए क्या करेंगे, ऑडियो पर जाएंगे, एस एफ एक्स पर। ये सब कहाँ से आता है, कैसे करना है, ये मैंने ऑलरेडी इस वीडियो पर बता रखा है, तो आप एक बार डिटेल एस एफ एक्स के लिए डिटेल वाली वीडियो प्लीज़ देखिएगा, मैं तो यही आपको कहूँगा। और ये हमने यहाँ पर लगा दिया कुछ इस तरीके से। तो that's it, यही सारी चीज़ें हैं। आप जैसे जैसे सीखते चले जाओगे वैसे वैसे चीज़ें पॉसिबल होती चली जाएगी। बाकी प्रोग्रेस बार कैसे लगाना है ये तो मैंने इस वीडियो में बता रखा है, तो इस वीडियो को ज़रूर देखिए। बाकी यही थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। कोई दिक्कत रह गई, कोई परेशानी रह गई ट्यूटोरियल में तो प्लीज़ उसे रिपीट करिए और समझिए चीज़ों को। बाकी अगर कोई भी इशू होती है तो कमेंट करिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए तहे दिल से शुक्रिया यार।